हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपके लिए फिर से एक नया वीडियो अपने इस NB classes चैनल में लेके आई हूँ। तो आज मैं आपको अपने इस वीडियो में अरिथमेटिक प्रोग्रेशन का एक्सरसाइज वन बी बताने वाली हूँ। वन ए मैं बता चुकी हूँ, रेशियो प्रोपोर्शन का वन बी आज बताऊंगी, ठीक है, वन बी ध्यान रहे, वन बी बताऊंगी। तो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये बेल आइकन ज़रूर दबाइए, तभी आपको मेरे आने वाले अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशंस मिल सकेगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें और मुझे कमेंट सेक्शन में भी आप बता सकते हैं। और जो स्टूडेंट्स को किसी मैथ्स चैप्टर का एक्सरसाइज चाहिए तो वो भी मुझे कमेंट करें, मैं कोशिश करूँगी उनके बुक्स के एक्सरसाइज अपने इस वीडियो में लाने की। तो चलिए शुरुआत करते हैं रेशियो एंड प्रोपोर्शन का एक्सरसाइज वन बी। आप लोगों ने पिछले क्लास में रेशियो और प्रोपोर्शन के बारे में, प्रोडक्ट ऑफ मीन्स और प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स के बारे में ज़रूर पढ़ा होगा, तो बस उसी पर बेस्ड ये एक्सरसाइज है। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से, identify the true and false statement. तो नंबर वन में क्वेश्चन है 250 is to 125 proportional 150 is to 75। तो ये ट्रू है। तो कैसे पता चलेगा कि ये ट्रू है? तो इसका सॉल्यूशन मैंने बनाया है, आप यहाँ देख सकते हैं। Product of means is equal to product of extremes. तो 125 इंटू 150 ये प्रोडक्ट ऑफ मीन्स हो गया और ये प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स हो गया। तो प्रोडक्ट ऑफ मीन्स पहले लिखना है आपको, फिर प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स, बस इसको आपको सॉल्व कर देना है। जब ये दोनों सेम आएगा यानी कि L H S equal to R H S, तो मतलब इसका ये ट्रू स्टेटमेंट है। चलिए सेम उसी तरह आपको नंबर टू भी बनाना है। तो देखिए नंबर टू भी मैंने यहाँ आपके लिए बनाया हुआ है, क्वेश्चन आप देख लीजिए और सेम वैसे ही आपको स्टेप बाय स्टेप करना है। Product of means is equal to product of extremes. आप अपने कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। अगर कोई डाउट होता है आपको तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं, मैं आपके डाउट्स को क्लियर करने की पूरी तरह कोशिश करूंगी। चलिए आगे बढ़ती हूँ। Now see number four, 28 gram, 140 gram, rupees seventeen and rupees eighty five. तो ये भी बताना है आपको क्या ये प्रोपोर्शन में है या नहीं। तो यहाँ पर देखिए L H S equal to R H S हो गया है, तो मतलब ये भी स्टेटमेंट जो है आपका ट्रू है, यानी कि येस में आंसर आएगा, yes these are in proportion. मेरा एक सेंटेंस छूट गया है, वो आप लिख सकते हैं खुद से, इतना तो आप जान ही गए अब तक बना के, तो आप लिख लीजिएगा yes these are in proportion. Okay, चलिए नंबर टू क्वेश्चन बनाते हैं। Find the fourth proportional to the following quantities. आपको फोर्थ प्रोपोर्शनल निकालना है। तो यहाँ देखिए वन बाय टू हाफ दिया हुआ है, फोर दिया हुआ है, सिक्स दिया हुआ है, तो आपको फोर्थ को एक्स मान सकते हैं आप।
तो उस एक्स को फिर फाइंड आउट करना है। तो बस देखिए one is one by two is to four proportional six is to x, बस इस एक्स को फाइंड आउट करना है। तो ये आ गया फोर्थ प्रोपोर्शनल। चलिए आगे भी नंबर टू में भी इसी तरह करना है, सेम प्रोसेस होगा। तो बस उसी तरह आपको लिखना है product of means is equal to product of extremes या इज इक्वल टू होगा, और इस तरह से x का वैल्यू निकल जाएगा five one by eighteen K G. चलिए टू का थ्री देख लेते हैं, इसमें क्या है, सेम वैसा ही स्टेप है, आप इजीली आप कर सकते हो, खुद से भी आप ट्राई करो और आपका आंसर आ जाना है। टू का फोर भी देख लीजिए, ये भी वैसा ही है, सेम आंसर आएगा x का ट्वेल्व ग्राम। फाइव नंबर देखते हैं आगे, फोर्थ प्रोपोर्शनल को x मान लेना है और इसको इसी तरह स्टेप बाय स्टेप बनाएंगे तो आपका भी आंसर आ जाएगा, x का वैल्यू आ जाएगा वन बाय थ्री के जी। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं वर्ड प्रॉब्लम्स की तरफ। Find the quantity to which 40 minutes bears the same ratio as rupees three point sixty paise bears to rupees five point forty. तो देखिए यहाँ करना क्या है, let the quantity to which 40 minutes bears the same ratio has rupees three point sixty paise bears to rupees five point forty paise be x minute मान लेना है। तो प्रोडक्ट ऑफ मीन्स और प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स ये तो आपने कई बार पढ़ा है, तो बस उसी पर बेस्ड ये क्वेश्चन है। तो आपको बस इस क्वेश्चन पर बेस्ड जो जो वैल्यूज दिया हुआ है वो पुट कर देना है और आपका एक्स का वैल्यू आ जाएगा sixty. This is the answer of question number three. Now come to question number 4. 3.9 kg bears the same ratio to a certain quantity as 13 liters bears to 6 liters. Find the quantity. Let say quantity be x kg, then 3.9 is to x proportion 13 is to 6. बस यहाँ पर x का वैल्यू आपको सॉल्व कर देना है, तो x का वैल्यू आ जाएगा 1.8 kg. Now come to question number 5. As the following quantities in continued proportion, आपको पूछा जा रहा है कि क्या ये जो क्वांटिटीज दिया गया है क्या वो कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में है या नहीं। लुक इट हियर, तो इसको ऐसे बनाना है हम लोग को, A is to B proportion B is to C. और यहाँ पर आपको ये देखना है कि दोनों side L H S equal to अगर आर एच एस हो जाता है, hence it is proof that it is a continued proportion. Okay.
Now see this one question sixteen comma sixteen comma four, इसको भी सेम वैसे ही करना है। और यहाँ पर देखिए दोनों साइड यानी कि L H S R H S equals to not हो गया, तो no it is not in continued proportion. Now come to number 3, इसमें देखिए आपका दोनों साइड यानी कि L H S R H S equals आ गया, तो हम लोग बोलेंगे yes it is a continued proportion. Now come to question number 6, find the third proportional to each of the following set of numbers. तो 1 नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है टू कॉमा एट, हम लोग मान लेते हैं थर्ड प्रोपोर्शनल एक्स है। इसको दो तरीके से बना सकते हैं बच्चों, तो मैंने पहला तरीका भी बता रही हूँ, उसके बाद दूसरा तरीका बताऊंगी। आई होप आपको सेकंड वाला प्रोसेस काफ़ी इजी लगेगा, बट पहला वाला देख लीजिए आप, two is to eight proportion eight it is to X, क्योंकि थर्ड प्रोपोर्शनल आपने एक्स माना है यहाँ पर। तो चलिए यहाँ पर आगे देखते हैं इस एक्स का वैल्यू क्या निकल जाएगा, 32। ओके, ये था पहला प्रोसेस। दूसरा प्रोसेस आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर ए दिया हुआ है, बी दिया हुआ है, आपको सी निकालना है। सी क्या है, थर्ड प्रोपोर्शनल। ओके, तो आप ये तो आप कर ही चुके हो, A is to B proportion B is to C, ठीक है, two is to eight proportion eight is to X, ये तो आप फाइंड आउट कर ही रहे थे, जो कि इस तरह से ऊपर भी आया था। यहाँ पर देखिए दूसरा प्रोसेस मैं आपको ये बता रही हूँ, यहाँ पर अब यहाँ नोटिस कीजिएगा, A by B is to B by C, दो बार बी है, ठीक है, तो थर्ड प्रोपोर्शनल क्या है, हम इसको सी कह सकते हैं। थर्ड प्रोपोर्शनल यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी, आप इसको सी भी लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए third proportional is equal to B square by A, क्योंकि थर्ड प्रोपोर्शनल ही सी था, ठीक है। तो ये दूसरा फॉर्मूला है, इसको आप आसानी से यूज़ कर सकते हो और काफ़ी जल्दी आपका आंसर भी आ जाएगा। Eight into eight by two that is thirty two. आगे क्वेश्चन देखिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा। नाउ कम टू 6 का 2 क्वेश्चन है आपका टू कॉमा फाइव। ए आप मान लिया 2 को, बी मान लिए 5 को, थर्ड प्रोपोर्शनल क्या है, सी, ठीक है। थर्ड प्रोपोर्शनल आपका यहाँ पर क्या पर है, सी, तो उसका क्या फॉर्मूला हो जाएगा, बी स्क्वायर बाय ए। तो बी आपका क्या था, 5, और ए क्या है, 2, तो यानी कि बी स्क्वायर है, यानी कि 5 into five that is twenty five by two, ठीक है। उसी तरह क्वेश्चन नंबर 3 भी देखिए, सेम वैसा ही है, आप यहाँ पर इसको सी भी लिख सकते हैं थर्ड प्रोपोर्शनल में, ठीक है। तो देखिए 3 नंबर में भी आपको वैसे ही बनाना है, third proportional is equal to B square by A, बस वैल्यू पुट कर देना है, बस इसी तरह आपका आंसर आते जाएगा। चलिए आई होप आपको ये सॉल्यूशंस समझ में आ रहे होंगे, कोई डाउट्स नहीं होगा। अगर कोई डाउट्स है तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप लिखें, और अगर कोई डाउट नहीं है, क्लियरली आपको समझ में आ रहे हैं, तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें।
सिक्स का six number A comma B, A तो ए ही है, बी तो बी ही है, तो थर्ड प्रोपोर्शनल निकालना है, बी स्क्वायर ए, इसका तो सेम ही आंसर आना है। Now come to question number 7, ये भी काफ़ी इजी है और बहुत आसानी से आप बना लोगे बच्चों। Find the mean proportional between the quantities in each pair given below. तो देखिए यहाँ क्वेश्चन थ्री कॉमा फाइव दिया हुआ है, आपको मीन प्रोपोर्शनल निकालना है, मीन यानी कि बीच वाला, तो three is to X proportion X is to twelve, तो मीन प्रोपोर्शनल यानी कि एक्स स्क्वायर, आप इसको जब लिखोगे three by X is equal to X by twelve, तो X square is equal to A into C आना है। तो बस इसको सॉल्व करते जाना, ए का वैल्यू आप लिखो, बी का वैल्यू लिखो, एक्स का वैल्यू 6 आ जाएगा। चलिए नंबर 2 देखिए, यहाँ पर भी वन बाय थ्री दिया हुआ है और वन बाय ट्वेल्व दिया हुआ है, तो इसको भी आप ऐसे लिख दो, one by three is to X proportional X is to one by twelve, तो X square is equal to A into C, तो बस इसको सॉल्व कर दीजिएगा तो एक्स का वैल्यू वन बाय सिक्स आ जाएगा। Now come to question number 7 का 3, ये क्वेश्चन दिया हुआ है, बस उसको सेम जैसा आपने पिछला वाला प्रोसेस किया था बस वही प्रोसेस को अप्लाई कर देना है और आपका एक्स का वैल्यू यहाँ पर निकल जाएगा। चलिए आगे 4 नंबर भी देख लेते हैं, 4 नंबर भी वैसा ही है, आप अपने कॉपी में नोट डाउन करते जाइएगा। नंबर 5 भी वैसा ही है, 6 भी वैसा ही है। Now come to question number 8, find x such that. आपको बस एक क्वेश्चन दिया हुआ है रेशियो एंड प्रोपोर्शन, उसमें आपको x का वैल्यू पुट करना है, तो बहुत ही सिंपल है। तो x by fourteen is equal to eighteen by sixty three, x का वैल्यू निकाल दीजिए 4, काफ़ी ईजी है ये 8 नंबर। तो बस आप ये नोट डाउन करते जाइए क्योंकि सारे क्वेश्चंस एक जैसे हैं तो बताने की ज़रूरत भी नहीं है, आप बस अपने कॉपी में नोट डाउन कीजिए। 8 का 4 भी वैसा ही है सेम, तो x का आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई एट। चलिए 9 नंबर क्वेश्चन में पढ़ती हूँ। If the ratio that 49 bears to a quantity is the same as the ratio that the quantity bears to 81, find the quantity. तो देखिए let the quantity be x, हम लोगों ने उस क्वांटिटी को क्या मान लिया है, एक्स। आप अपने बुक से क्वेश्चन देख लीजिएगा। It is 49 is to X and X is to 81, ये गिवन दिया आपके क्वेश्चन में। Okay, it is given that the two ratios are equal, ये भी दिया हुआ है कि दोनों रेशियोज इक्वल है, ठीक है। सो इसको सॉल्व कर देना है बस प्रोडक्ट ऑफ मीन्स और प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स की तरह, और आपका क्वांटिटी आंसर आ जाएगा 63।
Now come to question number 10. The length of a rectangular field is 140 meter. If the ratio of the length to the breadth of the field is 5 is to 3, then find the breadth of the field. तो लेंथ दिया हुआ है आपका 140 metre, length is to breadth दिया हुआ है 5 is to 3, लेंथ है 5x और ब्रेथ है 3x क्योंकि रेशियो दिया हुआ था। तो अब इसको हम लोग जानते हैं कि लेंथ का यहाँ पर रेशियो में दिया हुआ है और ये नंबर में दिया हुआ है, तब इस तरह से हम लोग x का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो x का वैल्यू 28 आ जाएगा और वो x का वैल्यू ब्रेथ में हम लोग पुट कर देंगे वो वैल्यू को, यानी कि 3 into twenty eight that is 84 metre, that is your answer. 11 number, in a triangle the side AB is equal to 4 centimeter and side BC is equal to 9 centimeter. If the side AC is the mean proportional to AB and BC, find AC. तो देखिए यहाँ सॉल्यूशन काफ़ी इजी है। यहाँ पर दिया हुआ है कि AB is equal to 4 centimetre, BC is equal to 9 centimetre और AC proportional to AB and BC, तो बस AC by AB is equal to BC by AC, AC square is equal to AB into BC, बस वैल्यूज पुट कर दीजिए तो AC का वैल्यू 6 सेंटीमीटर आएगा। आई होप स्टूडेंट्स आपको ये सारे सॉल्यूशंस आपकी स्टडीज़ में ज़रूर हेल्प करे होंगे। तो प्लीज़ एक मेरे इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और आपको अगर कोई चैप्टर का एक्सरसाइज का कुछ सॉल्यूशंस चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी लिखिए। और सबसे पहले तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, तभी आपको मेरे आने वाले अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशंस मिलते जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, bye bye, keep watching NB classes.